Student, welcome back to my channel Haridwar Pathshala. So today we will do a new story of your English Marigold, that is The Little Bully. The Little Bully. What is the meaning of the title The Little Bully? Bully. Little means छोटा एंड बुली मीन्स परेशान करना, यानी कि एक छोटा बच्चा है जो सबको क्या करता है, परेशान करता है, सबको टीज करता है, चिढ़ाता है, ठीक है ना। उसका, अ, उसके ऊपर एक स्टोरी है। So let's start the story. सबसे पहले हम एक, अ, बॉक्स में क्या गिवन है वो पढ़ते हैं। Do you know of any child who teases others और पुशेस देम अराउंड? क्या आप किसी ऐसे बच्चे को जानते हो जो किसी को परेशान करता हो, किसी को धक्का देता हो, ठीक है। What would you call such a child? तो ऐसे बच्चे को आप क्या कहोगे? Read this story and see how Harry a little boy troubles other children. So एक स्टोरी पढ़ते हैं अब हम जो किसके ऊपर है, हैरी। मेन हमारा जो करेक्टर है वो कौन है, हैरी है, जो कि एक छोटा बच्चा है और सब बच्चों को क्या करता है, बहुत परेशान करता है, बुली करता है, टीज करता है। So let's begin our story. Explanation part of the story. Once upon a time, not so very long ago, there was a small boy called Harry. एक बार की बात है कि एक छोटा बच्चा है जिसका नाम क्या है, Harry. Although he wasn't very big, he was strong and he loved to tease all the boys and girls who went to school with him. वो बहुत बड़ा बच्चा नहीं है, छोटा सा बच्चा पर बहुत स्ट्रांग है, ठीक है ना। और सब बच्चों को क्या करता है, चाहे वो बॉय हो चाहे वो गर्ल हो, ठीक है, उसके आसपास उसका स्कूल में, उसके नेबर में जहाँ वो रहता है, सबको बहुत क्या करता है, परेशान करता है। What he love to do most was to pinch. सबसे ज्यादा वो क्या उसको पसंद है, पिंच करना। पिंच किसे कहते हैं, चूटी मारने को वो बहुत पसंद है। दूसरे बच्चों को बैठा है, कहीं से किसी को पिंच कर दिया, कहीं से किसी को पिंच कर दिया। He could make a big, uh, bruise appear in half a second. Bruise का मीनिंग होता है जब हम किसी को पिंच करते हैं तो हमारे, uh, हैंड पर क्या पड़ जाता है, एक निशान पड़ जाता है, एक स्कार पड़ जाता है, ठीक है ना, जो एक समटाइम कुछ टाइम के बाद वो क्या हो जाता है, अ, ब्लू कलर का हो जाता है या रेड कलर का हो जाता है, उसे कहते हैं ब्रूइज। तो वो बना देता है। Another trick he played was pricking, uh, people with a pin. दूसरी ट्रिक उसकी क्या है, प्रिकिंग पिन, यानी कि पिन चुभाना, ठीक है, किसी को पिन चुभाना। तो फर्स्ट ट्रिक उसकी क्या है, या तो पिंच कर देता है। सेकंड ट्रिक उसकी क्या है, प्रिक कर देता है पिन से, यानी कि किसी भी बच्चे को पिन चुभा देता है। So you can guess how all the children hated him. तो अब देखो ऐसे बच्चे को कोई प्यार करेगा नहीं, जो हमेशा परेशान कर रहा है, टीज कर रहा है, कहीं आके चूट रहा है, कहीं पिन जो है पिन आपको प्रिक कर रहा है, तो ऐसे बच्चे को कोई प्यार करेगा नहीं। तो ऐसी ही स्टोरी में भी सब उसको क्या करते हैं, हेट करते हैं। They tried pinching him back but that was no good because he could always pinch harder. अब बच्चे सोचते हैं जिनके साथ वो बुली करता है, टीज करता है कि चलो अगर इसने हमें पिंच किया तो हम भी क्या करेंगे, इसको पिंच करेंगे। अगर इसने हमें पिन से प्रिक किया तो हम भी इसको पिन से प्रिक करेंगे। बट बच्चे जब उसे पिंच करते या प्रिक करते तो बच्चे उतनी हार्ड या स्ट्रॉन्ग तरीके से नहीं कर पाते जितने हार्ड या स्ट्रॉन्ग तरीके से वो हैरी करता है। They didn't telling sorry they didn't like telling their teacher because that was that was telling tales. अब वो क्या है, वो अपने टीचर को भी नहीं बताते हैं। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि अगर हम ऐसे बताएँगे टीचर को, कंप्लेन करेंगे तो उनको लगेगा कि हम क्या कर रहे हैं, टेल सुना रहे हैं। टेल मीन्स कहानी सुना रहे हैं। So it so happen that the class went for a picnic to the sea side for a whole day. एक दिन की बात है, पूरी क्लास जो है पिकनिक पर गई। कहाँ पर? एक सी साइड में, यानी कि पूरे दिन के लिए पिकनिक पर गई। All the children were most excited. सारे चिल्ड्रन बहुत खुश थे, बहुत मस्ती में थे कि आज हम पिकनिक पे जाने वाले हैं, खूब मस्ती करेंगे, मजा करेंगे। Then on that day the sun shone bright and all the children were wild with excitement. उस दिन सन जो है यानी कि जो धूप है बहुत तेज थी और सारे बच्चे बहुत ज्यादा शरारत शरारत के मूड में थे, नॉटीनेस के मूड में थे, एक्साइटेड थे कि आज ये हम ट्रिप पर जा रहे हैं, खूब मस्ती करेंगे, खूब एंजॉय करेंगे। They crowded into the train and sat down, but nobody wanted to sit next to Harry because he always pinched. सब ट्रेन में जाके बैठ जाते हैं और सब एक दूसरे के साथ बैठना पसंद करते हैं, बट हैरी के साथ कोई नहीं बैठना पसंद करता। क्यों? क्योंकि हैरी क्या करता है, पिंच करता है। कोई भी अगर हैरी के साथ बैठता है तो हैरी उसको बार बार पिंच करता है। तो सब बच्चे अलग अलग ट्रेन की बुगीज में बैठते हैं, जैसे आप अपने फिगर में देख रहे हैं। Then after that क्या होता है, when they arrive at the sea side out jumped all the children with a shout of joy. जब वो सी साइड पर पहुँचे तो वो ट्रेन से उतरते हैं और खूब जॉय में, हैप्पीनेस में चिल्लाते हैं कि ये हम पिकनिक के स्पॉट पर पहुँच गए आखिरकार। Down to the sand they raced hand in hand, but nobody took Harry's hand, nobody went near him. सब एक दूसरे का हाथ पकड़ के एक भागते हैं एक इधर उधर, पर हैरी का हाथ फिर से कोई नहीं पकड़ता है, ठीक है ना। हैरी वॉज एंग्री. हैरी को ये सब देख के बहुत गुस्सा आता है। He went to a sandy corner near a rocky pool and sat down by himself. तो वो सी साइड पर एक बहुत बड़ा रॉक रखा हुआ होता है, रॉक मतलब एक बहुत बड़ा पत्थर रखा होता है, वहाँ उसके ऊपर जाके बैठ जाता है। He took out his lunch and looked at it. वो अपना लंच निकालता है और देखता है लंच की तरफ। It was a good lunch, काफी अच्छा लंच लेके आता है वो। There were two hard boiled eggs. Lunch में क्या लेके आया वो? दो बॉइल्ड एग्स लेके आया है, सिक्स जैम सैंडविचेस लेके आया है, three pieces of bread and butter लेके आया है, ginger cake and bar chocolate. तो ये सब कुछ किसके लंच में होता है? हैरी के। He would eat it all by himself. और वो सारा का सारा लंच क्या करता है, अकेला खा जाता है। He wouldn't offer anything to anyone, यानी कि अकेला अकेला बैठ के लंच कर गया, उसने किसी को ऑफर भी नहीं किया आ जाओ मेरे साथ लंच कर लो या शेयरिंग, नहीं, ऐसा उसने कुछ नहीं किया। Just As he was beginning on the eggs he heard a hoarse voice near him. जैसे ही वो एग्स खाने लगा अपने लंच में से तो उसको एक आवाज आती है, एक साउंड सुनाई देती है। वो साउंड किसकी होती है? होर्स, होर्स की जैसी साउंड होती है। Good morning, I am so pleased to meet a boy like you. और वो वॉइस क्या कहती है? गुड मॉर्निंग, मेरे को तुमसे मिलके बहुत अच्छा लगा, मेरे को तुम जैसे बच्चे से मिलके बहुत अच्छा लगा। Harry turn around and stared in fright. अब हैरी एकदम से सरप्राइजली टर्न करके देखता है कि ये आवाज आ कहाँ से रही है। Whatever do you think he saw. अब वो देखता है तो देख के बड़ा हैरान है। क्यों? Harry saw a monster crab walking sideways out of the pool. देखता है कि पूल में से कौन बाहर आ रहा है? क्रैब्स बाहर आ रहे हैं। His eyes were on the ends of the short stalks and he looked most queer. और वो देख के उनको क्या कर जाता है? एकदम डर जाता है, एकदम घबरा जाता है। He held out his front claw to Harry. Harry put out his hand to shake the crab claw. अब जैसे आप फिगर में देख रहे हो तो क्रैब क्या करता है, अपना जो फ्रंट, क्रैब का जो फ्रंट आगे का जो क्लॉ होता है वो हैरी से हैंडशेक के लिए ब-, ब-, मिलाता है। But to his surprise and anger the crab opened his pincers and nipped his hand so hard that the little boy yelled. अब वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड होता है, कौन? क्रैब। किससे? हैंडशेक करने के लिए हैरी से। तो वो जल्दी जल्दी के चक्कर में जब अपना एक हैंड जो है हैरी से हैंडशेक के लिए मिलाता है तो उसमें से उसका एक जो क्रैब का जो स्पाइन है, यानी कि जो कांटा है क्रैब का, वो किसको चुभ जाता है? हैरी को। और हैरी जोर से चिल्लाता है। अब गलती से चुन, चुभ गया, और चुभ गया तो वो बहुत ज्यादा जोर से चुभ जाता है हैरी को, तो जोर से चिल्लाता है। क्या कहता है? Oh, here is my good cousin, said the crab pleasantly. And to Harry's horror, he saw a large sandy lobster crawling heavily out of the pool. वो कहता है, अ, ये कौन है? मेरा एक अच्छा कजन है। क्यों? कौन कहता है? क्रैब कहता है। अच्छा, ऐसे क्यों कहता है ये मेरा एक अच्छा कजन है क्रैब हैरी को? क्यों? क्योंकि हैरी भी तो यही करता है, अपने क्लासमेट्स को क्या करता है? पिंच करता है, प्रिक करता है पिन से। और आज क्रैब ने किसको प्रिक किया? हैरी को करा। So he saw large sandy lobster crawling heavily out of the pool. अब पहले तो सिर्फ क्रैब ही आया था पूल से बाहर, अब एक लॉबस्टर, एक बहुत बड़ा जो लॉबस्टर है वो क्रॉल करता करता पूल से बाहर आता है। Before the little boy could stop him, the lobster took his hand in his great pincer like claws and pinched it so hard that the Harry yelled in pain. अब हैरी जो है उस लॉबस्टर को, अ, रोकता आने से, पास आने से, इतनी देर में लॉबस्टर भी आता है और अपना जो क्लॉ है वो किसको पिन पिच कर देता है, पिंक कर देता है? हैरी को। और हैरी फिर से ज़ोर से चिल्लाता है, किससे? दर्द के मारे ज़ोर से चिल्लाता है फिर से। अब पहले पिंक प्रिच प्रिक किया किसने? क्रैब ने। Then prick किया लॉबस्टर ने। किसको प्रिक किया? हैरी को। अब आगे then he started at the pool then it stared at the pool in surprise for out come came sandy coloured shrimps and prawns अब वो बड़ी सरप्राइजिंगली पूल की तरफ़ देख रहा है हैरी और देखता है कि सैंडी कलर्ड में से श्रिम्प्स प्रॉन्स क्रैब्स और another large lobster they pricked Harry till he was soon black and blue with their pinching वहाँ से जो सी है सी में से जितने भी सी एनिमल्स हैं, वो धीरे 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 जो क्रैब्स लॉबस्टर या पॉन्स ये सब क्या कह रहे हैं? धीरे धीरे बाहर आ रहे हैं और वो हैरी को क्या कर रहे हैं बार बार पिंच कर रहे हैं, प्रिक कर रहे हैं। और जब तक वो पिंच करते रहे हैरी को, जब तक हैरी का वो एरिया ब्लू या ब्लैक कलर का नहीं हो गया। जब हम किसी को चूटते हैं या काटते हैं तो वो एरिया हमारा क्या हो जाता है? स्वेल होने लगता है और उसका कलर क्या हो जाता है? चेंज हो जाता है। तो जब तक वो एरिया हैरी का चेंज नहीं हो गया, कलर चेंज नहीं हो गया, ब्लैक और ब्लू नहीं हो गया, तब तक वो सारे जो सी एनिमल्स थे वो उसको आ, काटते रहे। Don't you like it said all the creatures in surprise अब सारे क्रिएचर्स हैरी से पूछते हैं, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा? Why were why we were told why we were told you would love to see us because you were champion pincher picker by yourself वो कहते हैं, हम तो तुम्हें देख के बहुत खुश हुए। क्यों खुश हुए? क्योंकि तुम तो चैंपियन हो। किस चीज़ के चैंपियन हो? पिंचर के और प्रिकर के। पिंचर यानी कि किसी चीज़ को आ, क्या करना? चूटी मारना। और प्रिकर यानी कि चुभाना। तो तुम तो चैंपियन हो, तुम तो सब अपने क्लासमेट्स को बार बार ऐसे ही करते हो। Come join come come join in the fun चलो चलो आ जाओ हमारे साथ ये फन एंजॉय करो। हम तुमको क्या करेंगे आज? हम भी तुमको प्रिकर और पिंचर करेंगे। Harry leaped to his feet crying loudly Harry जो है अब ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। His lunch rolled into the pool और रोता है तो उसका जो लंच होता है वो सारा कहाँ चला जाता है? पूल में। And when the crabs and lobster saw it they ran to it and began to feast eagerly और जैसी क्रैब्स और लॉबस्टर देखते हैं हैरी का सारा का सारा जो लंच है वो कहाँ गिर गया है? पूल में गिर गया है तो वो दोनों भागते हैं और फटाफट से उसका सारा लंच खा जाते हैं। Harry saw that they had forgotten him for a time and he turn and red and ran for his life अब हैरी को लगता है कि चलो थोड़ी देर के लिए लॉबस्टर प्रॉन्स क्रैब्स मेरे को भूल गए हैं, अब मैं यहाँ से क्या करता हूँ? भाग जाता हूँ। Tear streaming down his cheek रोता हुआ भागता है कहाँ? जहाँ बच्चे होते हैं।
बाकी उसके क्लासमेट्स होते हैं। They only did to me what I keep doing to the other children. अब वो वापस अपने आप से ही बात कर रहा है, अपने आप में ही सोच रहा है कि उन सी क्रिएचर्स ने तो मेरे साथ बिल्कुल वैसा ही किया जैसा मैं बाकी अपने क्लासमेट्स के साथ करता हूँ। मैं भी उनको परेशान करता हूँ, बुली करता हूँ, टीज करता हूँ, वो भी मेरे को बुली करते हैं, टीज करते हैं। He thought but how it hurt, सोचता है पर वो कहता है कि ये तो बड़ा दुख होता है, यानी कि बड़ा पेन होता है। And how I hated those crabs and lobster. और अब मेरे को समझ में आया कि मैं अब उन लॉबस्टर या क्रैब्स को क्यों हेट कर रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने मेरे को परेशान किया, टीज किया, बुली किया, मेरे को पेन किया, मेरे को हर्ट किया। I suppose the other children hate me too. तो इस, इससे उसको समझ में आया कि बाकी जितने भी क्लासमेट्स थे उसके, वो उसको हेट क्यों करते थे, क्योंकि वो उनको क्या करता था, बुली करता था, टीज करता था, परेशान करता था। Well I jolly well shan't pinch or prick any more. उस दिन से उसको समझ में आ गया और कहा अब से मैं अपने किसी भी क्लासमेट को कभी भी परेशान नहीं करूंगा, ना ही पिंच करूंगा, ना ही प्रिक करूंगा। ओके स्टूडेंट, सो इस स्टोरी से हमें क्या मॉरल मिला कि हमें कभी भी किसी के साथ कभी भी गलत तरीके से बिहेव नहीं करना चाहिए, किसी को बुली नहीं करना चाहिए, किसी को परेशान नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हमने आज किसी को बुली करा है तो हो सकता है कि नेक्स्ट डे किसकी बारी हो, किसकी टर्न हो, हमारी हो। Okay student, so I hope you like the story and enjoyed it very well. So thank you students.